बुजुर्गों ने बताए स्वस्थ रहने के सूत्र। गर्म पानी से कभी नहीं नहाना चाहिए, इससे आंखें और हमारे शरीर की मांसपेशियां कमज़ोर होती हैं। दूध की चाय का कम से कम सेवन करना चाहिए। दूध की चाय पीने से gas, acidity, high blood pressure की समस्या हो सकती है। आयुर्वेद के अनुसार गर्म पानी और गुड़ मिलकर आपके स्वास्थ्य के लिए एक बेहतरीन एंटीडोट का काम करते हैं। यह प्राकृतिक पाचन एंजाइमों को बढ़ाता है, पाचन को गति देता है और गुर्दे से संबंधित बीमारियों के लिए भी सहायक होता है। अगर आप कमजोरी से परेशान हैं तो भुने हुए चने में थोड़ी सी अदरक मिलाकर खाने से कमजोरी दूर होती है और पेट से संबंधित सभी बीमारियां ठीक होती हैं। दिन में दो से तीन लीटर पानी जरूर पिएं। तीन लक्ष्य से हटे तो बिगड़ेगी सेहत। संतुलित खान पान, जैसा अन्न वैसा मन, हमारे यहाँ पुरानी कहावत है, इसे अच्छी तरह गांठ बांध लें। संतुलित भोजन से अर्थ है भारतीय कानून खान पान की परंपरागत धारणा को अपनाना। आपकी थाली में रोटी, चावल, दाल, सब्जी के साथ मोटा अनाज, मौसमी फल व सब्जियों का मिश्रण होना चाहिए। शारीरिक व्यायाम, आपकी व्यस्त दिनचर्या है, कसरत नहीं कर पा रहे हैं तो शारीरिक सक्रियता बढ़ाएं। टहलना एक बेहतर विकल्प है, पर यदि जीवन शैली संबंधित परेशानी है तो आप चिकित्सकीय परामर्श लेकर ऐसा करें। अच्छी नींद, यह आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ा देती है। आप ऊर्जावान बने रहते हैं। कामकाज में असंतुलन और तकनीक पर अधिक निर्भरता ने नींद में व्यवधान पैदा कर दिया है। दोस्तों, आज की ये जानकारी आप लोगों को कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अच्छी लगी तो इसे लाइक और शेयर कीजिएगा और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए आपका धन्यवाद।